Viewers, welcome back in my YouTube channel. So today we will discuss about spelling and grammar. But इसे देखने से पहले जो भी मेरे चैनल पे न्यू है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए सो that computer से रिलेटेड सारे अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। स्पेलिंग एंड ग्रामर, जैसा कि हमने प्रीवियस क्लास में देखा कि बुलेट किससे बोलते हैं, फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन से क्या होता है, आज हम लोग देखेंगे स्पेलिंग एंड ग्रामर क्या होता है। तो ये एम एस वर्ड का बहुत अच्छा फीचर है जिसमें कि क्या होता है कि अगर आप टाइप कर रहे हैं, मान लीजिए कि कोई वर्ड टाइप कर रहे हैं और उसका गलत स्पेलिंग आपने टाइप कर दिया है, तो कंप्यूटर ऑटोमेटिक क्या होता करता है कि उसके नीचे रेड साइन दिखाना शुरू करता है, जिससे कि हमें पता चल जाता है कि वो स्पेलिंग गलत है। और अगर ग्रीन साइन अगर नीचे वर्ड के नीचे नज़र आ रहा है, इसका मतलब ग्रामेटिकल मिस्टेक है, ठीक है। तो देखते हैं definition. Spell check is an additional feature in M S Word that helps to check the spelling of words in the document. क्या करता है, हेल्प करता है स्पेलिंग या तो ग्रामेटिकल मिस्टेक या स्पेलिंग मिस्टेक जो भी रहता है उसको चेक करने में ये हेल्प करता है। Auto spell check, it is the facility in M S Word that enables to automatically check each word as it is typed and display a red wave line under the misspelled word. ठीक है, तो ऑटो स्पेल चेक क्या करता है, स्पेलिंग चेक करता है, जो गलत वर्ड रहता है उसके नीचे रेड मार्क डाल देता है, ठीक है, या रेड लाइन इस तरह से। देखिए ये कंप्यूटर का स्पेलिंग गलत है तो इसके नीचे रेड मार्क ला देता है, ठीक है। ये है ऑटो स्पेल चेक का काम। ये एक ऐसा फैसिलिटी है जो कि हम लोग को फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। अगर हम लोग गलत स्पेलिंग लिखे हुए रहते हैं तो कंप्यूटर हमें रेड मार्क के हेल्प से इंडिकेट कर देता है कि ये स्पेलिंग गलत है। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं spelling and grammar. It is use to check the spelling of the text और of selected text. It check the selected text and suggest spelling and grammar change if any misspelled word are found. तो स्पेलिंग एंड ग्रामर क्या करता है, स्पेलिंग और ग्रामर दोनों चेक करता है, ओके। और क्या करता है कि अगर ग्रामेटिकल मिस्टेक होगा तो नीचे ग्रीन साइन नज़र आएगा, ओके। तो ये करता है क्या, ग्रामेटिकल मिस्टेक को फाइंड करता है, ओके।
तो अब हम लोग देखते हैं कि जैसे ही कोई ऑप्शन में रेड कलर या ग्रीन कलर किसी भी वर्ड के नीचे नज़र आएगा तो आप उसमें राइट क्लिक कीजिएगा तो क्या होगा कि बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा। तो क्या क्या ऑप्शन है आप देख सकते हैं। Not in dictionary, कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग मान लीजिए कि एड्रेस डाल देते हैं नेहरू नगर रांची ऐसे करके डालते हैं, तो नेहरू नगर में भी वो क्या कर देता है, रेड साइन कर देता है। क्यों? क्योंकि कंप्यूटर के डिक्शनरी में नहीं रहता है। डिक्शनरी में नहीं रहता है कम, आ, बोलने का मतलब ये कि देखिए अगर हम लोग भी क्या है ह्यूमन बीइंग, तो हम लोग दुनिया का हर एक वर्ड तो नहीं जानते हैं, तो जितना जानते हैं वो हमारे डिक्शनरी में है, जो नहीं है वो हमारे डिक्शनरी में नहीं है। उसी तरह कंप्यूटर में भी जब कंप्यूटर को बनाया जा रहा था तो उसमें कुछ कुछ वर्ड्स डाले गए थे, तो जो जो वर्ड डाले गए थे वो अगर आप इंटर करेंगे तो कंप्यूटर वो करेक्ट दिखाएगा, और वो सब वर्ड अगर नहीं डालिएगा तो उसके नीचे क्या दिखाएगा, रेड मार्क दिखाएगा, और नहीं तो बोले, नहीं तो बोलेगा क्या, not in dictionary. Not in dictionary में जनरली आप क्या कर सकते हैं कि आप ऐड भी कर सकते हैं वर्ड कि हाँ ये वर्ड होता है, आप ऐड भी कर सकते हैं। ओके, तो डेफिनेशन देखते हैं। The unrecognized word which are not present in MS Word dictionary is displayed in not in dictionary text box. Okay, suggestion, अगर वो कोई वर्ड अगर रॉन्ग होगा तो सजेशन देगा, बहुत सारा वर्ड आपके पास नज़र आएगा, उससे रिलेटेड अगर वर्ड आपको चाहिए होगा तो डायरेक्ट आप क्लिक कर सकते हैं। इग्नोर ऑल मतलब वो इग्नोर कर सकते हैं। इग्नोर ऑल का वंस करने से क्या होगा कि आपका रेड मार्क हट जाएगा। अब क्या है इग्नोर ऑल, इग्नोर ऑल का भी वही काम है कि इग्नोर ऑल में जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो वो क्या होगा कि आपका रेड मार्क हट जाएगा। ऐड में क्या होता है, it add the underline as a valid word in the dictionary of the M S Word of the host computer. हम लोग क्या करते हैं, बुक में से या इंग्लिश का बुक या हिंदी कुछ भी हम लोग क्या करते हैं अपने ब्रेन में वर्ड को ऐड करते जाते हैं कि हाँ इसका मतलब ये होता है वो होता है। तो कंप्यूटर में भी एक ऐड ऑप्शन है जिसके हेल्प से कंप्यूटर के डिक्शनरी में नहीं है तो आप उसे ऐड भी कर सकते हैं ताकि नेक्स्ट टाइम से आपका गलती ना शो करे, रॉन्ग शो ना करे, रेड मार्क शो ना करे। Change, this button replace the wrong word with the suggest word. Change का मतलब क्या हो रहा है कि ये चेंज करेगा करेक्ट वर्ड से। ओके, चेंज ऑल का भी वही काम हो गया। ऑटो करेक्ट, ऑटो करेक्ट क्या होगा, this button change the misspelled word in the whole document automatically. तो इस ऑटो करेक्ट क्या होता है कि आप एक करेक्ट कीजिएगा तो वो सारा करेक्ट हो जाएगा अगर आप ऑटो करेक्ट ऑप्शन एक्टिव रखते हैं तो। ओके, तो अब हम लोग नेक्स्ट क्या देखते हैं, तो ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं बॉर्डर्स एंड शैडोज। तो हम लोग कोई पिक्चर इंसर्ट करते हैं या टेक्स्ट इंसर्ट करते हैं तो आ, क्या होता है कि उसमें बॉर्डर भी, टेक्स्ट में तो बॉर्डर नहीं देते हैं, पर पिक्चर में हम लोग बॉर्डर दे सकते हैं, टेक्स्ट में शैडो यूज़ कर सकते हैं। तो ये हम लोग कैसे इंसर्ट करते हैं किसी डॉक्यूमेंट में, वो हम लोग प्रैक्टिकल के हेल्प से समझ लेते हैं। उसके बाद हम लोग स्टेप देखेंगे। ओके,
देखिए बॉर्डर एंड शेडिंग के लिए सबसे पहला स्टेप है कि आपको अपना आ, कुछ टेक्स्ट लिख लेना होगा, ठीक है। एम एस वर्ड में सबसे पहले टेक्स्ट लिख लेना है, उसके बाद पेज लेआउट में क्लिक करना है, उसके बाद बॉर्डर पेज बॉर्डर ऑप्शन मिलेगा। तो उसमें जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो मेरे पास एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। तो उसमें आप क्या कर सकते हैं कि अपना बॉर्डर सेट कर सकते हैं, या तो नॉर्मल जैसे कि देख रहे हैं एक लाइन लाइन टाइप का, नहीं तो आर्ट में आप लोग क्लिक कर सकते हैं। आर्ट में बहुत सारा आर्ट मिलेगा, जैसे एप्पल, घड़ी, ये सब नज़र आ रहा है। जो आपको ठीक लगे उसमें जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो वो बॉर्डर अप्लाई हो जाएगा, देख सकते हैं आप। ओके, तो ऐसे हम लोग बॉर्डर अप्लाई करते हैं। अब देखिए हम लोग को शेडिंग अप्लाई करना है, तो शेडिंग के लिए सबसे पहले टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है, ठीक है। हमने सेलेक्ट कर लिया टेक्स्ट को, फिर वापस से वही पेज लेआउट में क्लिक करना है, फिर फिर से पेज बॉर्डर पे क्लिक करना है। पेज बॉर्डर पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो शेडिंग ऑप्शन नज़र आएगा। देखिए बॉर्डर के जस्ट बगल में शेडिंग ऑप्शन है, तो हम लोग क्या करेंगे कि शेडिंग ऑप्शन में क्लिक करेंगे। तो शेडिंग ऑप्शन में जैसे ही क्लिक करते हैं तो देखिए एक स्टाइल का ऑप्शन आ रहा है और कलर का ऑप्शन आ रहा है। तो कलर में क्लिक करते हैं, तो कलर में अगर क्लिक करेंगे तो देखिए इसका बैकग्राउंड कलर हम ब्लैक चूज़ किए हैं तो ये ब्लैक हो जाएगा। तो यही है शेडिंग है ऑप्शन, ठीक है। तो ये रहा बॉर्डर एंड शेडिंग ऑप्शन।
तो प्रैक्टिकल के हेल्प से समझ में आ गया होगा। अब हम लोग स्टेप देखते हैं। तो स्टेप वन क्या है, select the page option from the format menu. Page option select करना है, ओके। उसके बाद click on border tab from page style. तो बॉर्डर ऑप्शन पेज स्टाइल से सेलेक्ट करना है। जैसे ही क्या करना है, सेलेक्ट करना है या क्लिक करना है। स्टेप थ्री में क्या है, अब border and shadows box appear, set your border and shadow. अब क्या होगा, ये ऑप्शन नज़र आएगा, बहुत सारा शेडो इफेक्ट नज़र आएगा, बॉर्डर नज़र आएगा। तो उसमें से आपको चूज़ करना है जो आपको सही लगे उसमें आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप लास्ट स्टेप ओके में क्लिक कीजिएगा तो क्या होगा ये कि आपका बॉर्डर सेट हो जाएगा आपका डॉक्यूमेंट का, ठीक है। तो प्रैक्टिकल के हेल्प से भी समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा एम एस वर्ड पूरा कंप्लीट चैप्टर। ओके, तो अब हम लोग नेक्स्ट देखेंगे चैप्टर सिक्स। ओके, नेक्स्ट क्लास में देखेंगे हम लोग chapter six. So now we will end this session. If you have any doubt then ask me in comment section and don't forget like, share and subscribe. If you want today's note then link is available in description box. Thank you for watching.